Hi my dear student, welcome you all in my YouTube channel Magnetic Tutorial. जैसा कि आप सभी को पता है कि सेवन पार्ट हमने बनाया है एनसीईआरटी का। सेवन पार्ट्स में पूरे वीडियो को मैंने कवर कर दिया है, तो फटाफट जाके इस चैप्टर के पूरे वीडियो को देख लो, क्योंकि ये हम लोग का आठवां पार्ट है इस चैप्टर का, जिसमें हम लोग थोड़ा बहुत क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्योंकि बाकी सब पार्ट में भी मैंने क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। ये एक स्पेशल पार्ट है जहाँ पे हम लोग टेम्परेचर से रिलेटेड सिर्फ पढ़ेंगे कि फ़ारेनहाइट को कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं केल्विन में, केल्विन को फ़ारेनहाइट में, Celsius to Kelvin, Kelvin to Celsius, इन सभी चीज़ का हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि इनसे भी एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। भले ही 2021 और 2022 जो ये सेशन है, इस बार इस चैप्टर को हटा दिया गया है, बट ऐसा नहीं है कि ये हरदम के लिए रिमूव किया गया है। आने वाले फिर नेक्स्ट ईयर में ये फिर से पैटर्न आ सकता है और आएगा भी, क्योंकि कोरोना पैंडेमिक हो सकता है उस वक्त तक ख़त्म हो जाए। ठीक है, तो स्टूडेंट पूरा चैप्टर आप एक बार देख सकते हैं कैसे करके आपको पढ़ाया गया है। मैं एक बार आपको बस शॉर्टली ऐसे दिखा देता हूँ, तो आप फटाफट जाके सभी वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि जैसे करके आपको पढ़ाया गया ऐसा मुझे नहीं लगता है कहीं और आपको देखने के लिए मिलेगा। आप देख सकते हैं, या फिर जो स्टूडेंट देख रहे हैं पूरा वीडियो को, पूरा वीडियो को ज़रूर कवर करेंगे, सातों पार्ट आप जाके ज़रूर देखेंगे, क्योंकि ये आपके सीनियर क्लास में भी बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो ये था पूरा आज का सेशन जो आपने देख लिया यहाँ तक का। आ, सात पार्ट हमने पढ़ लिया इसके पहले। अब ये आठवां पार्ट जो हम लोग यहाँ से पढ़ने जा रहे हैं, तो देखते हैं इसमें क्या-क्या हो सकता है। तो आज स्टूडेंट हम लोग देखेंगे, पहले तो इसमें लाइन एक ड्रॉ कर देते हैं, एक मिनट। तो यहाँ से हमने उठाया एक लाइन जो कि यहाँ तक कर दिए। फिर इसमें से क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करना है जिसमें हम लोग लिखेंगे यूनिट ऑफ टेम्परेचर। देखो यूनिट ऑफ टेम्परेचर बहुत कुछ होता है, सबको पता है। यूनिट ऑफ टेम्परेचर बहुत कुछ होता है, ठीक है स्टूडेंट, इसको ध्यान में रखना है, यूनिट ऑफ टेम्परेचर। तो यहाँ पे बात यह है कि टेम्परेचर के अलग-अलग यूनिट है, अलग-अलग उनको डिग्री सेल्सियस पे, जैसे फ़ारेनहाइट पे, केल्विन पे माना जाता है। तो आखिर है क्या एक्चुअल में इसका मेन यूनिट, मेन जो ऐसा यूनिट होता है। तो लाइन बाय लाइन हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे। जैसा कि पहला आपका होगा फ़ारेनहाइट के बारे में मैं यहाँ पे बताऊंगा थोड़ा सा आपको। Fahren, F E H R E N, sorry गलत हो गया था, E N H E I T. तो फ़ारेनहाइट के बारे में कुछ नहीं है, बस फ़ारेनहाइट में क्या है कि ट्वेंटी सेंचुरी के पहले, ठीक है, यहाँ पर आप लिख सकते हैं बिफोर ट्वेंटी सेंचुरी, ठीक है, twenty century, before twenty century मतलब इसके पहले ये फ़ारेनहाइट यूज होता था। किसका एसआई यूनिट, किसका, टेम्परेचर का, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। फ़ारेनहाइट ट्वेंटी सेंचुरी के पहले यूज होता था किसके, किसके एसआई यूनिट में, टेम्परेचर के, जो कि इस फिजिस्ट का जो नाम था जिसने फ़ारेनहाइट का जो चर्चा किया था, उनका नाम क्या था student, Daniel, Daniel Gabriel Fahrenheit, Fahrenheit. और इन्हीं के नाम पे ये फ़ारेनहाइट यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं, अभी भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ देखना है, समझना है कि कैसे करके आप पता कर सकते हैं कि फ़ारेनहाइट कितना होगा या फिर सेल्सियस कितना होगा। तो सभी चीज़ को तो हम लोग डिस्कस करेंगे ही, लाइन बाय लाइन करेंगे, ठीक है। तो पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि डिग्री ऑफ सेल्सियस क्या होता है, क्या है डिग्री ऑफ सेल्सियस, ठीक है, मतलब कि सेल्सियस के बारे में मेनली हम लोग पढ़ेंगे। तो सेल्सियस जो है स्टूडेंट, जो सेल्सियस आप जो पढ़ते हैं, ठीक है, स्केल एक तरह से आप बोल सकते हैं टेम्परेचर का, ये भी आपका ऐसा यूनिट नहीं है, इसको ध्यान में रखेंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो जो आपका सेल्सियस है ये दिया गया था आपको किसके द्वारा, एंडर्स, एंडर्स है, आर है, एंडर्स सेल्सियस के द्वारा, याद रखिएगा किसके द्वारा स्टूडेंट, एंडर्स सेल्सियस के द्वारा, ठीक है, साइंटिस्ट का नाम है ये, इनके द्वारा दिया गया था, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है सी डैश जो होगा ये आपका लेफ्ट साइड में ऐसे होता है सी डैश, ठीक है, कभी कभी सी डैश बाद में भी हो जाता है तो वो भी ठीक है, जो कि एक लैटिन वर्ड से यहाँ पे मिलता है, जो सेंटीग्रेड भी हम लोग बोलते हैं, वो लैटिन वर्ड आपका क्या है स्टूडेंट, सेंटम, सेंटम, याद रखिएगा सेंटम है, जिसको सेंटीग्रेड हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो सेल्सियस भी आपने देख लिया। अब आते हैं मेन पॉइंट जो कि है आपका, जो एनसीईआरटी में भी दिया हुआ स्टूडेंट, क्या है, केल्विन। तो केल्विन ही आपका क्या है स्टूडेंट, एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर। इसको याद रखना बहुत ही जरूरी है, एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन किया जाता है, ठीक है। तो एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर कौन हो गया आपका स्टूडेंट, केल्विन हो गया। तो ये केल्विन किसके द्वारा दिया गया था, इसका भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। इनका नाम था William Thomson, William T H O M S O N, Thomson, इसको याद रखिएगा। तो विलियम थॉम्सन के द्वारा ये चीज दिया गया था। इतना आप लोगों ने देख लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे CONVERSION FORMULA, ठीक है। क्या पढ़ेंगे स्टूडेंट, CONVERSION FORMULA. तो CONVERSION FORMULA भी हम लोग यहाँ से अब देखते हैं क्या क्या CONVERSION FORMULA में होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है। इस पार्ट को तो आपको कवर करना ही पड़ेगा कैसे भी करके, ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, यहाँ से देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे एक हम लोग लाइन ऐसे करके ड्रॉ कर देते हैं ताकि आसानी हो, कोई प्रॉब्लम नहीं हो। चलिए तो यहाँ से एक लाइन और ड्रॉ कर दिए, इसमें हम लिखेंगे ऐसे, फिर एक लाइन ड्रॉ किए ऐसे, फिर एक लाइन ड्रॉ किए ऐसे। चलो चार पार्ट हो गया। अब चार पार्टों में हमको लिखना है कि जो आपका कन्वर्जन होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूं कन्वर्जन, ठीक है, कन्वर्जन, CONVERSION FORMULA सीधा हम लोग लिख सकते हैं, कन्वर्जन फॉर्मूला, ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे। तो कन्वर्जन फॉर्मूला में यहाँ पर वो क्या करना है स्टूडेंट, पहला आप लिख सकते हैं Celsius into Fahrenheit, Fahrenheit, ठीक है, फ़ारेनहाइट। दूसरा आप लिख सकते हैं एफ ए एच, क्योंकि एग्जाम में ज्यादातर यही पूछा जाता है, फ़ारेनहाइट इंटू, इंटू लिख सकते हैं, यहाँ पे आप इंटू डाल सकते हैं, इंटू सेल्सियस। तीसरा आप स्टूडेंट लिख सकते हैं, ये तो आसान है बहुत, सेल्सियस इंटू केल्विन, याद रखिएगा इसको, ठीक है। आप थोड़ा वीडियो को थोड़ा फास्ट करके भी देख सकते हैं। और उसके बाद है आपका केल्विन इंटू सेल्सियस। चार पॉइंट हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया स्टूडेंट। अब चारों को हम लोग यहाँ पे देखेंगे क्या क्या चारों में हो सकता है, ठीक है, क्या क्या फॉर्मूला है। पहला पहला हम लोग देखेंगे सेल्सियस इंटू केल्विन, क्यों? क्योंकि आसान है। इसमें स्टूडेंट क्या करना है, जैसे मान लो केल्विन हम मैंने ऐसे करके लिख दिया, ठीक है, ऐसे करके, फिर यहाँ पे सेल्सियस का तो ऐसे लिख सकते हैं, और सेल्सियस प्लस 273 आपको कर देंगे तो आपका केल्विन में आ जाएगा। मतलब सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना है, तो केल्विन इक्वल टू आप लिख सकते हैं, जो सेल्सियस वैल्यू पुट किया हुआ है, जो आपको दिया हुआ है, जिसको चेंज करना है उसको यहाँ पुट करना है, और उसमें सिर्फ 273 आपको क्या करना है स्टूडेंट, ऐड कर देना है। बट एक्चुअली 273 ये नहीं होता है, 273.15 होता है, ठीक है। बट 273 राउंड अप में करके लिखा जाता है, राउंड अप आपको पढ़ाया होगा मैथ और फिजिक्स में, राउंड अप करके 273 ही दिया जाता है, ठीक है। आपके एनसीईआरटी की बुक में भी नीचे दिया हुआ, आप जाके देख सकते हैं। फिर अगर चर्चा करें केल्विन इंटू सेल्सियस की, ये तो क्या था, सेल्सियस इंटू केल्विन, इसी को जस्ट उल्टा कर देंगे, बस आपका डिग्री सी कहाँ आ जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पे सोचो यहीं पे डिग्री सी है, ठीक है। अब केल्विन यहाँ पे, जब इसको आप इधर लाएंगे तो माइनस होगा, तो आप क्या लिख सकते हैं, केल्विन ऐसे करके माइनस टू सेवेंटी थ्री, ये दो सौ तिहत्तर क्या होगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है, कोई परेशानी यहाँ तक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज आपने यहाँ पे देख लिया। अब अगर स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं हम लोग के मेन फॉर्मूला जिससे एग्जाम में क्वेश्चन किया, जो है सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट और एक आपका है Fahrenheit to celsius. तो पहले चर्चा करते हैं Celsius to fahrenheit का। तो इसमें आप इजीली वे से समझ सकते हैं, फ़ारेनहाइट यहाँ पे मैंने लिख दिया, ठीक है, क्या है, सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट, मतलब फ़ारेनहाइट में आपको लाना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेल्सियस लिखेंगे प्लस नाइन बाई फाइव, याद रखना नाइन बाई फाइव प्लस थर्टी टू। एक यहाँ पे मिस्टेक हो रहा है, सॉरी, यहाँ पे क्या करना है, इंटू करना है। वही तो मैं सोच रहा हूँ कि प्लस प्लस दो बार हो गया। क्या लिखना formula student, Fahrenheit equal to, क्योंकि आपको फ़ारेनहाइट में चेंज करना है सेल्सियस को, तो सेल्सियस का यहाँ पे वैल्यू आपने पुट कर दिया इंटू नाइन बाई फाइव, मतलब कि सेल्सियस किसके साथ मल्टीपल है, इसको आप शॉर्टकट में अगर मैथ के स्टूडेंट है आप समझ सकते हैं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं nine by five C, C यहाँ पर ऊपर आ जाएगा, सेल्सियस जिसको आप बोल रहे हैं, ठीक है। अब प्लस थर्टी टू शॉर्ट बनाने के लिए आप ऐसे करके नॉर्मली इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसको याद रख सकते हैं। समझ में आ गया। अगर आप बात करें फ़ारेनहाइट इंटू सेल्सियस, तो देखो स्टूडेंट फ़ारेनहाइट इंटू सेल्सियस अगर करें तो इसका यहाँ पे आप जानते हैं ये आपके फ़ारेनहाइट के पूरा बराबर है, है ना। फ़ारेनहाइट ही हम लोग को निकालना, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो आप इसको आगे तक प्रोसेस कर सकते हैं पूरा, और फ़ारेनहाइट वहीं पे रहने देते हैं। क्या करते हैं, आपको चेंज करना है किसमें, फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में, मतलब कि आपका सेल्सियस यहाँ पे आना चाहिए। तो आप सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं, मैं फिर से एक बार आपको लिख दूं, Fahrenheit equal to nine C by five plus thirty two. अब आपको सेल्सियस यहाँ पे अलग करना, आपको पता है क्या होता है, यहाँ पे बीच में इंटू छुपा हुआ है स्टूडेंट, यहाँ पे इंटू छुपा हुआ है, तो आप इजीली वैसे इसको क्या कर सकते हैं, five into sorry F into five हो जाएगा, ये हो जाएगा, और इधर आपका है नाइन इंटू सी है प्लस थर्टी टू है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इजीली वैसे क्या कर सकते हैं, सॉरी एफ यहाँ पे एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले थर्टी फाइव यहाँ पे प्लस में है, तो आप तो इजीली वैसे यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एफ माइनस थर्टी टू करेंगे और इधर नाइन इंटू सी जो आपका है बाई फाइव यहाँ पे रह जाएगा। थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था, ठीक है। अब क्या करना है, एफ माइनस थर्टी टू तो यहाँ हो गया, अब ये फाइव क्रॉस मल्टीप्लाई यहाँ से इजीली वैसे हो सकता है स्टूडेंट, आपको पता है क्रॉस मल्टीप्लाई, यहाँ पे नीचे तो वन है, है कि नहीं। तो आप यहाँ पे कैसे लिख सकते हैं, five into F minus thirty two by one लिखो, या फिर ऐसे ही रहने दो, मैं समझाने के लिए बस लिख रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे नाइन इंटू सी हो जाएगा, एक मिनट, क्या हो जाएगा स्टूडेंट, नाइन इंटू सी। समझ में आ रहा कोई दिक्कत? अब क्या करना है, सेल्सियस अलग करना है, तो फाइव बाई नाइन हो जाएगा, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई नाइन नीचे आ जाएगा, सी वहीं का वहीं रह जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं एफ माइनस थर्टी टू जो कि फाइव से मल्टीपल यहाँ पे हो रहा है, और यहाँ पे वन लगा सकते हैं आपको जैसा मन करे, और यहाँ पे लिख सकते हैं इक्वल टू सी। अब आपका सी का फॉर्मूला क्या होगा student, F sorry five F minus thirty two by nine हो गया आपका फॉर्मूला सेल्सियस का, मतलब कि आपका सेल्सियस निकल गया यहाँ पे, ठीक है। फ़ारेनहाइट आप पुट करेंगे तो आपका सेल्सियस निकल जाएगा। तो फ़ारेनहाइट इंटू सेल्सियस का आपने फॉर्मूला देख लिया, उस फॉर्मूला को आप यहाँ पे स्टूडेंट शॉर्टकट में क्या लिख सकते हैं, C इक्वल टू ऐसे करके सेल्सियस लिख के उसके बाद क्या कर सकते हैं, Fahrenheit यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस, सॉरी यहाँ पे ब्रैकेट को आप क्लोज नहीं करेंगे, माइनस थर्टी टू यहाँ पे लिखना है, माइनस थर्टी टू और उसके बाद इंटू फाइव बाई नाइन, जो कि आपको यहाँ पे मैंने प्रूव करके बता दिया कैसे होगा। देखिए आया वही चीज़, five into F minus thirty two by nine equal to C, मतलब कि सेल्सियस यहाँ पे आपका निकल जा रहा है, वही चीज़ यहाँ भी दिया हुआ है, five minus thirty two into five, इसको आप सॉल्व करेंगे अगर आगे तो ये कैसे हो जाएगा, फाइव माइनस थर्टी टू, इसको इजीली ऐसे लिख सकते हैं फाइव और नाइन इसके नीचे आ जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ भी आपका लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो चार फॉर्मूला तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया, बट अब क्या करना है, इसको यूज करना है, यूज भी करने आना चाहिए। इसको यूज करके भी देख लेते हैं कुछ कुछ इसमें से आसान जो है, पहले पहले मैं वो दोनों बता देता हूँ, फिर आपको टफ वाला बताऊंगा कैसे करके क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ये भी देख लीजिए आप। लिखा हुआ आएगा कन्वर्ट द फॉलोइंग या फिर कुछ ऐसे करके टेम्परेचर इनटू सेल्सियस, ठीक है। जो भी आपका दिया हुआ रहेगा उसको सेल्सियस में बदल, मान लेते हैं कि केल्विन को बदलना है किसमें, सेल्सियस में, Kelvin to celsius ऐसे करके लिखा हुआ रहेगा, Kelvin to celsius, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत। अब आप क्या करेंगे, इसके बाद सेल्सियस में लाना है केल्विन को, आप उस फॉर्मूला पे जाएंगे तो Kelvin इंटू सेल्सियस में क्या है स्टूडेंट, सी डिग्री वाला ये फॉर्मूला आप इजीली वैसे लगा सकते हैं, ऐसे करके आप लिख सकते हैं माइनस टू सेवेंटी थ्री, ठीक है। तो अब फिर आपको यहाँ पे क्या करना है स्टूडेंट, केल्विन इंटू सेल्सियस दिया हुआ है, तो आपका यहाँ पे एग्जाम में दिया हुआ रहेगा, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका है 300 केल्विन, दूसरा क्वेश्चन आपका है मान लेते हैं 573 केल्विन, मैं अपने तरफ से क्वेश्चन दे रहा हूँ, उसमें तो एग्जाम में कुछ भी क्वेश्चन हो सकता है। तो 300 वाला को बदलना है केल्विन को, तो आप यहाँ पे 300 इजीली वैसे लगा सकते हैं माइनस टू सेवेंटी थ्री। जब 300 को 273 माइनस करेंगे तो आपका आएगा 26 डिग्री सी, क्योंकि यहाँ पे इस साइड आपका क्या है, सी है, तो आपको सी ही निकालना है, तो यही आपका हो जाएगा आंसर। बात समझ में आ गया। अगर आप 573 वालों को सॉल्व करें तो ऐसे ही सॉल्व करते हैं, जिसका आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ये आपको सॉल्व करना है, मैं नहीं बताऊं क्योंकि बहुत आसान है। सेम ऐसा ही है जैसे मैंने अभी यहाँ पे बताया, इसका भी आंसर आप कमेंट सेक्शन में जल्दी से बता सकते हैं। अब आप आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट यहाँ पे क्वेश्चन टू ऐसा हो सकता है कि कन्वर्ट करना है आपको केल्विन में, मतलब कि सेल्सियस को, सेल्सियस को किसमें स्टूडेंट, केल्विन में। ये भी बहुत आसान है, ठीक है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ वो भी मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे Celsius to Kelvin वाला फॉर्मूला देखेंगे, Celsius to Kelvin क्या है, के के इक्वल टू, देख सकते हैं के इक्वल टू सी इसको आप ऐसे लिखेंगे प्लस टू सेवेंटी थ्री, मतलब कि एक में टू सेवेंटी थ्री को ऐड करना है और एक में माइनस करना, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं आप formula C plus two seventy three, ठीक है। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, आपका मान लीजिए क्वेश्चन कुछ ऐसा है, 25 डिग्री सी हो सकता है, सेकेंड नंबर आपका हो सकता है 373 डिग्री सी। तो यहाँ पे मैं 25 वाले को छोड़ देता हूँ, सेकेंड वाला मैं बताऊंगा क्योंकि वो आसान है, 25 वाला आप लोग बना लेंगे। तो 373 वाला मैं बताऊंगा आपको, फर्स्ट वाला क्या करना है, इसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। तो आपको सेकंड नंबर यहाँ पे चलिए बनाते हैं, सेकंड नंबर। तो सेकंड नंबर में क्या करना है, सेल्सियस को केल्विन में, तो आप यहाँ पे केल्विन के जगह पे केल्विन रहने देंगे स्टूडेंट, और सेल्सियस के जगह पे 373 दिया हुआ है, प्लस 273 कर देंगे, एकदम आसान है। केल्विन आपका कितना आ गया स्टूडेंट, 646, आप काउंट कर सकते हैं, 336 7 7 14 एंड 3 2 5 1 6, आपका ये आंसर हो गया। बात समझ में आ गया, बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है, दोनों आपको समझ में आ गया, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब स्टूडेंट एक चीज मैं यहाँ पे बोलना चाहूंगा आपको कि आपका कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ था, देखिए ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, ये आपको समझना है। 300 573 मैंने ये बता दिया आपको, अभी जस्ट बताया दोनों का, एक का आपको बनाना है ये वाला, ठीक है, और 300 वाला मैंने बता दिया। एक लिखा है physical state of water 250 degree C पे फिजिकल स्टेट जो होगा वाटर का वो क्या रहेगा, और 100 डिग्री सी पे क्या रहेगा। आपको ये चीज भी कमेंट सेक्शन में बताना है, इसलिए क्योंकि मैंने ये चीज बता दिया था। कब बताया था आप याद करो, जब आपका ये पार्ट पढ़ा रहा था मैं, तो मतलब सिक्स या सेवन पार्ट आई थिंक, उस वक्त मैंने ये सभी चीज को डिस्कस कर लिया था। ये थ्री और फोर नंबर तो मैंने डिस्कस कर दिया है इसके पहले ही, थ्री और फोर आपके लिए दोनों पार्ट छोड़ा हुआ था, तो आज मैंने फर्स्ट डिस्कस किया। आपको ये बताना 250 डिग्री सी पे वाटर किस स्टेट में रहेगा, या वो गैस में या फिर लिक्विड में या फिर आपका क्या बोलते हैं सॉलिड में, तीनों आप बताएंगे। और यहाँ पे 100 डिग्री सी पे क्या रहेगा ये भी आपको बताना है। तो एक इसमें से हार्ड है 100 डिग्री सी वाला मान लेते हैं, ये वाला मैं आपको बता देता हूं कि 100 डिग्री सी पे वाटर अपना गैसियस स्टेट में रहेगा, क्योंकि आपको पता है बॉइलिंग पॉइंट वाटर का गैसियस स्टेट ही है स्टूडेंट। क्या है गैसियस स्टेट, तो इसीलिए ये रहेगा वेपर स्टेट में बोल सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं गैस में। कोई परेशानी यहां तक? आई थिंक कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज आपने यहाँ पे देख लिया। अब हम लोग फिर आते हैं अपने पॉइंट पे, कहाँ पे हम लोग थे, एक मिनट, चलो भाई कहाँ चले गए, हाँ ये वाला समझ में आ गया। इतना इतना तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आई थिंक, ठीक है। ये पूरा आप देख सकते हैं, पूरा मैंने फॉर्मूला लिख लिख के आपको इजीली वैसे यहाँ पे समझा दिया है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब आते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन थ्री पे, ऐसे ही खुद से क्वेश्चन बनाते हैं, देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तो क्वेश्चन थ्री पे जब आप आएंगे, एक मिनट, क्वेश्चन थ्री पे जब आप आएंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं क्वेश्चन थ्री क्या हो सकता है, जैसे मैं बता दूं आपको, मान लो इसमें से आप ये वाला चूज करते हैं Celsius to Fahrenheit, Celsius को फ़ारेनहाइट में, Celsius to फॉरेन, फॉरेन, एक मिनट, फ़ारेनहाइट, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलना। मान लो आपका दिया हुआ है हंड्रेड डिग्री सी, एक क्वेश्चन नॉर्मली ऐसा एक क्वेश्चन है, हंड्रेड डिग्री सी आपका दिया हुआ है, जिसको आपको चेंज करना है किसमें स्टूडेंट, फ़ारेनहाइट में। तो आप पहले फॉर्मूला पे आएंगे, आपका फॉर्मूला क्या है ये देखना है। तो फॉर्मूला आपका है F equal to C into nine by five plus thirty two. इसको आप याद रखेंगे, मैंने फॉर्मूला प्रूव करके भी दिखा दिया। तो आप यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे पहले एफ इक्वल टू, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं नहीं तो फिर दिखेगा भी नहीं, हाँ चलो ठीक है, F equal to C degree into nine by five plus thirty two, जिसको मैंने शॉर्टकट में आपको बताया था क्या करना है student, nine C by five plus thirty two लिख देना है। ये नाइन सी जो आपका है यहाँ पे, ये सी सेल्सियस ही है। तो हंड्रेड डिग्री को चेंज करना है फ़ारेनहाइट में, तो फ़ारेनहाइट यहाँ पे मैंने लिख दिया और नाइन इंटू हंड्रेड कर दिया और बाई फाइव प्लस थर्टी टू कर दिया। बात समझ में आ रहा है आपको, यहाँ तक कोई परेशानी तो नहीं होनी चाहिए। तो उसके बाद आप क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे nine into hundred nine hundred by five हो गया, अब प्लस आपका थर्टी टू हो गया। आप तो डायरेक्ट इसको काट नहीं सकते हैं क्योंकि आपका प्लस दिया हुआ बीच में, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। आप तो नाइन्थ टेंथ में आ गए हैं, आपको तो पता होगा। अब देखिए यहाँ पे आप एलसीएम लेंगे फाइव, फाइव का एलसीएम जब लेंगे वन से होगा तो आपका ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड प्लस यहाँ पे आपका आ गया वन, वन से फाइव, और फाइव से जब थर्टी टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा वन हंड्रेड सिक्सटी। बात समझ में आ रही है? ये आपका हो जाएगा वन थाउजेंड सिक्सटी बाई फाइव। कोई परेशानी यहाँ तक, कोई परेशानी यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। इसको जब आप काटेंगे तो ये आ जाएगा आपका टू हंड्रेड ट्वेल्व डिग्री। तो ये आपका फ़ारेनहाइट हो गया। मतलब कि हंड्रेड डिग्री, ठीक है, यहाँ पे आप हंड्रेड एफ के पहले आप यहाँ पे ये पॉइंट डाल देंगे, ये सेंटीग्रेड इसको बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हैं टू हंड्रेड ट्वेल्व डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है, और सेंटीग्रेड सेल्सियस वाला में वहां पे होता है, इसको डिग्री आप बोल सकते हैं, ठीक है, इस पॉइंट को। तो आपको पता है कि हंड्रेड डिग्री में, हंड्रेड डिग्री सी में टू हंड्रेड ट्वेल्व डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। आपको समझ में आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर आपसे हम पूछें कि student boiling, boiling point of water water at water sorry at नहीं water in Fahrenheit in Fahrenheit. तो आपका आंसर ये होना चाहिए। क्यों होना चाहिए आप बताओ, क्यों होना चाहिए? क्योंकि आपसे क्या पूछा गया है कि आपको बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर बताना है फ़ारेनहाइट में, किसका? वाटर का, वो मान लो प्योर वाटर है। तो पहला चीज तो वाटर आपका 100 डिग्री सी पे बॉयल करता है, बॉइलिंग होता है, बॉइलिंग पॉइंट बीपी होता है। तो 100 डिग्री को ही तो मैंने चेंज किया इसमें, आपका ये आंसर हो जाएगा। अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं स्टूडेंट, आपको बताना है ये कमेंट सेक्शन में, ठीक है, ये अभी मैं नहीं बताऊं, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे कि आपको ये बताना है कि freezing point of water, freezing point of water at, sorry at फिर से बार बार एट क्यों आ रहा है, इन फ़ारेनहाइट। फ़ारेनहाइट में क्या करना है आपको, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर यहाँ पे बताना है। तो आपको अब चेंज करना है फ़ारेनहाइट आपका सेल्सियस में, सॉरी सेल्सियस में आपका फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है वाटर का, प्योर वाटर आप समझेंगे इसको, ठीक है, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्शन नहीं डालेंगे, प्योर वाटर कहीं समझ के बनाना है। तो फिर उसको आप फ़ारेनहाइट में चेंज कर सकते हैं। आपको फ्रीजिंग पॉइंट बता दिया गया है पहले ही, यहाँ तक कोई परेशानी आई थिंक नहीं होनी चाहिए, सब कुछ समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट पे। एक क्वेश्चन लास्ट आपका यहाँ पे बच गया है, क्या वो क्वेश्चन भी करवा ही देते हैं, चलिए वो क्वेश्चन आपका स्टूडेंट ये बच गया है कि आपको चेंज करना फ़ारेनहाइट इंटू सेल्सियस, ये तो Celsius into Fahrenheit, Fahrenheit F to Celsius, ठीक है, शॉर्टकट में लिखते हैं। मान लो क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, जैसे इसी को हम चेंज करते हैं 212 भी डालते हैं ताकि आपको इजीली वैसे कट जाए। और भी बहुत सारा क्वेश्चन होता है, 202 फ़ारेनहाइट दिया हुआ, इसको सेल्सियस में बदलना है, ठीक है, सेल्सियस में क्या होगा, आपको फॉर्मूला पुट करना है। तो आपको पता है इसका फॉर्मूला भी एकदम आसान है, जैसा कि ऊपर वाला है उसी को बस उल्टा कर देना है। सी इजकल टू मैंने क्या बताया student, F minus thirty two by nine, यहाँ पे था फाइव, फाइव आप पहले भी लगा सकते हैं, फाइव बाई नाइन था, तो सी यहाँ पे ऐसे ही रहने देते हैं। एफ आपका स्टूडेंट क्या है, 212 है ना, 212 माइनस थर्टी टू, माइनस एक मिनट, माइनस थर्टी टू बाई nine है, और ये आपका यहाँ से फाइव है। ध्यान देंगे यहाँ पे, तो 212 को माइनस करना है 32, सॉरी किससे, हाँ 32 से, तो जब 32 से माइनस करेंगे तो आ जाएगा आपका C equal to one eighty by nine, और ये आपका ऐसा यहाँ पे फाइव है, ठीक है। अब 180 को आप क्या करेंगे, फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आपका आ जाएगा 900, और नीचे है आपका 9, इसको काटेंगे तो आपका आ जाएगा 100 डिग्री सेल्सियस, आपका ये आंसर हो गया। कोई परेशानी? आई थिंक कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे ही करके आप और भी निकाल सकते हैं। इसका मैंने एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे दे देता हूँ, आपको निकालना है, मैं बता दूं आपको, 848 Fahrenheit यहाँ पे दिया हुआ है। इसको चेंज करना है किसमें स्टूडेंट, सेल्सियस में। ये भी आपका कमेंट बॉक्स में आंसर हो जाना चाहिए, आप बना लेंगे, ठीक है। तो आज का लेक्चर ज्यादा कुछ नहीं था, यही सब पॉइंट्स को चर्चा करना था जिसको मैंने चर्चा कर दिया। आप देख सकते हैं पूरे चीज को अच्छे ढंग से बता दिया। हो सकता है थोड़ा सा ये हल्का आपको दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पे मैंने जो पेन जो चूज किया था वो डार्क चूज नहीं कर पाया, तो आप इसको थोड़ा जूम आउट करके देख सकते हैं। देखिए पूरा सब कुछ आपको पता चाहिए। यही आपका फॉर्मूला जिसको आपको याद करना होगा स्टूडेंट पूरा। आप जब जिस दिन याद कर लेंगे उस दिन आपका सब कुछ सॉल्व हो जाएगा। इस फॉर्मूला जो भी कन्वर्जन होता है उन सभी चीज़ को आप सॉल्व कर पाएंगे। तो I think कोई परेशानी यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। आप पूरा इस वीडियो को भी देख सकते हैं, ये भी चार्ट आप याद कर सकते हैं क्योंकि आपके सीनियर क्लास में इससे भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये था eight part student, eight part हमने आज कंप्लीट कर लिया, एट्थ पार्ट, ठीक है। किस चीज का आपका first chapter, first chapter chemistry का, ठीक है, फर्स्ट चैप्टर Chemistry का, जो कि आपकी क्लास नाइन से लिया गया, मतलब कि चैप्टर यहाँ पे एंड हो चुका है आपका फर्स्ट पार्ट। तो पूरा पार्ट आपका एनसीईआरटी में लाइन बाय लाइन स्टूडेंट बताया गया है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप सातों पार्ट जो कि आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहां से जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। और देखने के बाद ये लास्ट पार्ट आप इजीली वे से देख लेंगे क्योंकि ये थोड़ा शॉर्ट में मैंने बता दिया यहाँ पे, इसमें कुछ ऐसा है नहीं। फॉर्मूला को आपको याद जरूर कर लेना, ये जो फॉर्मूला आपके सामने जो दिख रहा है आपको स्टूडेंट, इस फॉर्मूला को जरूर आप याद कीजिए। मैंने सब कुछ सॉल्व कर करके बताया, आप देख सकते हैं यहाँ भी सॉल्व किया सब कुछ, क्वेश्चन भी सभी से मैंने डिस्कस कर दिया। तो I think आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो फिर स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे हम लोग पढ़ेंगे सेकेंड चैप्टर Chemistry का, और बायोलॉजी में आपका स्टार्ट होगा टिश्यू, जो कि कल के वीडियो में ही आपका अपलोड कर दिया जाएगा। तो वहां से फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक अपना नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं। सो आज के वीडियो के लिए यहाँ तक के लिए thank you आपको देखने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को आपको क्या करना है, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, और आपको अगर अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, और आपको बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। सो स्टूडेंट थैंक यू, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट चैप्टर में जो आपका बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है, तो वहां हम लोग मिलेंगे फिर। सो thank you.